आज का टॉपिक बहुत ही इंटरेस्टिंग और बहुत मज़े का है। किस वजह से? Because today we are talking about rule making, rule breaking and power. Rule making हम सब जानते हैं कानून क्यों बनाए जाते हैं। कानून आपकी मेरी ज़िंदगी को आसान बनाने के लिए बनाए जाते हैं। तो फिर रूल ब्रेकिंग क्यों होती है, ये भी तो सवाल है ना। क्योंकि अगर कानून किसी भी अथॉरिटी को मनवाने के लिए बनाया जाता है तो रूल ब्रेकिंग का क्या पर्पस हुआ या क्यों की जाती है? तो इसका मतलब ये हुआ कि जब कोई किसी की अथॉरिटी को डिनाई करता है तो वो रूल ब्रेक करता है। तो यहाँ अब किसकी ज़्यादा इम्पोर्टेंस हो गई कि रूल मेकिंग, रूल ब्रेकिंग के लिए जो दोनों के दरमियान लाइन ड्रॉ होगी वो ये है कि पावर किसके पास है, क्या रूल ब्रेकिंग अलाउड होगी, क्या उसकी इजाज़त होगी। तो ज़ाहिर है ये सवाल बहुत ही इंटरेस्टिंग और बहुत मज़े के हैं और हम सब की रोज़मर्रा ज़िंदगी के अंदर हमें बहुत से कवानीन को हम फॉलो करते हैं। कभी कभी हम समझते हैं कि ये कानून सिर्फ हम ही क्यों फॉलो कर रहे हैं, बहुत सारे जो कानून को तोड़ने वाले हैं उनको किसने इजाज़त दी कानून तोड़ने की, वो क्यों आखिर कवानीन को नहीं मानते। लेकिन आउटकम क्या होता है? ज़ाहिर है रूल ब्रेकिंग का आउटकम जो रेजिस्टेंस आती है उससे माशरे के अंदर, वो फिर उसके बाद उन पर फिर नया रूल अप्लाई किया जाता है। तो इन सवालों के जवाब के लिए आज की बात। So this section of today's discussion basically it deals with rule making, rule breaking and power resources. Because power, it comes in the society, it comes in the name of the state authority to implement the rules. But definitely there are some resources of power. So how this all combines, we are going to discuss and we are going to understand this concept. Because if rule making is a strategy of domination, that rule making is a strategy of domination, uh, what it means that जो कानून बनाता है बेसिकली वो इस एक पॉलिसी के साथ कानून बनाता है कि लोगों की ज़िंदगी के अंदर नज़्म व ज़ब्त आए। मगर जो कानून बनाएगा उसके पास ऐसी पावर होगी जिसकी वजह से वो कानून बना भी सकता है और फिर कानून को इम्प्लीमेंट भी कर सकता है। So rule breaking is a strategy in challenges to domination.
कि जो कानून तोड़ने वाले हैं वो असल में उस ताकत को ख़त्म करने के लिए, उस ताकत को चैलेंज करने के लिए कवानीन को तोड़ते हैं। तो इस पॉइंट को हमने समझना है, because the core idea of this concept revolves around the factor of power. यानी जो असल बात है, जो असल कहानी है, जो इन दोनों के दरमियान में एक लिंक है रूल मेकिंग और रूल ब्रेकिंग के अंदर, वो फैक्टर्स ऑफ पावर हैं। क्यों? क्योंकि अगर हम अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी को भी देख लें, जो सोशल इंटरडिपेंडेंस है हमारे पास, आपकी मेरी जिस हैसियत से हम जाने या पहचाने जाते हैं, हम अपनी अपनी हद में क्यों रहते हैं? क्योंकि हम एक दूसरे की रिस्पेक्ट करते हैं, एक दूसरे की हैसियत को, उसके स्टेटस को ओनर करते हैं। ये क्यों है? क्योंकि ज़ाहिर है हर इंडिविजुअल की एक अपनी शनाख्त है, उसका एक अपना लाहे अमल है, उसका अपना एक रोल है सोसाइटी के अंदर, माशरे के अंदर। उस रोल की रिस्पेक्ट, उस रोल का ऑनर करने के लिए हर रियासत कुछ कवानीन बनाती है ताकि उसके अंदर बसने वाले अफराद अपनी अपनी उस अपने अपने उस स्टेटस के लिए उनको रिस्पेक्ट और रिगार्ड मिले और कोई उनकी बाउंड्री के अंदर खामखा जो है वो मुदाखलत ना कर सके। From Aristotle, Machiavelli, Hobbes, Rousseau, they all are contented that rules are made and ruptured in human society for the struggle of power. So it is a basic concept behind all the philosophers, all the very much important names that they all believe that कवानीन जो होते हैं, जो असूल व ज़वाबित मुरत्तब किए जाते हैं, बुनियादी तौर पर इनका मकसद एक स्ट्रगल ऑफ पावर के लिए जदोजहद करना होता है। यानी हुकूमत जब कानून साजी करती है, अदारे जब कानून साजी करते हैं, तो वो असल में अपने आप को मजबूत करते हैं। लेकिन अगर देखा जाए तो दर हकीकत इन कवानीन का मकसद इंसानी ज़िंदगी का तहफ़्फ़ुज़ होता है। So, social nature of human beings makes them live in a collective life where they continuously influence their collective life. The existing social identities are challenged by innovations and other conflictual purposes embedded in human capacity.
हर इंसान की एक कैपेसिटी है, उसने अपने अकॉर्डिंग ज़िंदगी गुजारनी है और इन सब चीज़ों को सोशल लाइफ को मुनज़्ज़म करने के लिए, ऑर्गेनाइज़ करने के लिए और हर एक को अपने अपने दायरा कार में रहने के लिए हर रियासत और हुकूमत कानून साजी करती है। बट इस इज्तिमाई ज़िंदगी के अंदर जो सबसे ज़्यादा कॉम्प्लेक्स चीज़ है वो क्या है? वो है कि जो मुख्तलिफ़ सोशल ग्रुप्स होते हैं माशरे के अंदर, वो हर हर ग्रुप अपने लिए डोमिनेशन चाहता है, अपने लिए ज़्यादा फैसिलिटीज़ चाहता है, अपने लिए अपने दायरा कार में रहने के साथ साथ आसानी चाहता है। अगर तो इस ग्रुप पैटर्न के अंदर मुख्तलिफ़ ग्रुप्स एक दूसरे के लिए आसानी फ्राहम करें तो वो माशरा ज़्यादा अच्छे तरीके से काम कर सकता है, वो रियासत ज़्यादा अच्छी कारकर्दगी का मुजाहरा करती है। So rules are considered to be a tool in hands of powerful who use it as a strategy to compel others to behave in the way which they desire. लेकिन उसके साथ ये भी समझा जाता है कि जो रूल्स हैं बेसिकली ताकतवर के हाथ में एक ऐसा ज़रिया होते हैं जिनके ज़रिए वो बहुत सारे लोगों को पर असरअंदाज होना चाहता है। अब अगर तो ताकतवर का मतमा नज़र ये है कि इससे लोगों की ज़िंदगी मुनज़्ज़म हो तो इसका नतीजा सही आएगा, लेकिन अगर ताकत का इस्तेमाल बसा औक़ात अपनी हद से बढ़कर होगा तो उसका नतीजा जो है वो गलत हो जाता है। So rules are considered to be tool to resolve the issues of collective life, but they are not obeyed oftentimes just because the identification of its sole determination has remained its key contention. यानी कवानीन जो हैं वो लाजमी तौर पर इंसानों की ज़िंदगियों में आसानी के लिए होते हैं, लेकिन अगर इस बात को ऐसे समझ लिया जाए कि जो कवानीन बनाए गए हैं वो असल में इंसान की ज़िंदगी में आसानी की बजाय तंगी ला रहे हैं, तो फिर बाज़ औक़ात उन कवानीन के ख़िलाफ़ आवाज़ उठती है और फिर उन कवानीन को इम्प्लीमेंट करना जो है वो बाज़ औक़ात नामुमकिन भी हो जाता है। So the question of who will authorize what and why makes some rules unacceptable given birth to rule breaking episode of rules. So in a nutshell, rule making and rule breaking is an effort from individual account for the exercise of power. तो जब कवानीन नहीं माने जाते तो इसका मतलब ये होता है कि पावर का इस्तेमाल गलत हो रहा है। तो पावर क्या है? The chance of a man or a number of men to realize their own will in a social action even against the resistance of others who are participating in the action.
मैक्स वेबर ने बहुत अच्छे तरीके से एनालिसिस किया कि पावर जो है, जब लोगों को आपने ज़बरदस्ती किसी बात से मनवाना हो और वो सही तरीके से प्रॉपर वे में बात ना मानी जा रही हो, तो वहाँ पर फिर पावर इन्वॉल्व हो जाती है। और बाज़ औक़ात पावर जो है उसको ऐसे भी डिफ़ाइन किया जाता है that power is the capacity of an individual or group of individuals to modify the conduct of other individuals. यानी बाज़ औक़ात पावर सिर्फ लोगों के रवैये को मॉडिफाई करने के लिए, लोगों को ये समझाने के लिए कि ये बात ऐसे नहीं ऐसे ज़्यादा अप्रोप्रिएट है, इस कॉन्टेक्स्ट में भी पावर का इस्तेमाल हो सकता है। तो पावर जो है वो ऐसे ही है जैसे कि कोई गेम है किसी सोसाइटी के अंदर, और फिर पावर के जो रिसोर्सेज हैं उनको देखना भी ज़रूरी है कि पावर कहाँ से आती है, उसके इम्पॉर्टेंट सोर्सेज कौन से हैं। और उसमें इम्पॉर्टेंट बात ये होती है कि पावर्स जो है माशरे के साथ जब उसका ताल्लुक़ जोड़ा जाता है तो उसमें एट्रीब्यूट्स और थिंग्स होते हैं, यानी लोगों के पास जो उनकी पर्सनल स्किल्स होती हैं, बाज़ औक़ात लोग अपने फील्ड के बहुत बड़े एक्सपर्ट्स होते हैं, कई दफ़ा जिन लोगों के पास पैसा आता है वो कंट्रोल करते हैं चीज़ों को, तो ये सब रिसोर्सेज होते हैं पावर के, और जिनकी वजह से सोसाइटी के अंदर रूल्स बनाए जाते हैं। बाज़ औक़ात उन रूल्स को फॉलो नहीं किया जाता, उनको तोड़ा जाता है, लेकिन इन सब को कंट्रोल करने के लिए जो चीज़ सबसे अहम है वो है यूज़ ऑफ़ पावर। अगर पावर का यूज़ नेगेटिव होगा तो फिर वहाँ पर लोग जो हैं वो माशरे और रियासत के ख़िलाफ़ खड़े हो जाएंगे। तो इसलिए ये बात ज़रूरी है कि ये देखा जाए कि एक्शन एबिलिटी किन लोगों के पास है और एक्शन एबिलिटी जो है वो किस तरीके से सोसाइटी का माशरे के अंदर यूज़ होगी। जिन लोगों के पास भी पावर होती है उनके पास एक्शन की एबिलिटी अगर होगी तो वो समटाइम्स चीज़ों को एक हद से निकलने से पहले कंट्रोल कर लेंगे। यानी अगर उनके अंदर एक्शन एबिलिटी इतनी है कि वो रियासत को, स्ट्रक्चर को और उसके साथ साथ एक्शंस को कंट्रोल में कर लें, तो इससे ये सारी की सारी सूरत हाल जो है वो मुनज़्ज़म तरीके से मैनेज भी हो जाएगी और माशरे के अंदर रूल ब्रेकिंग की स्टेज जो है वो नहीं आएगी। यानी क्या चीज़ इम्पॉर्टेंट है वो ये है कि रियासत कवानीन बनाए, लेकिन ऐसे कवानीन ना बनाए जो लोगों को रद्द अमल पर मजबूर कर दें। और अगर रियासत हुकूमत के ज़रिए ताकत का नाजायज़ इस्तेमाल करेगी तो लोग जो हैं रिएक्ट करेंगे। उस रिएक्शन को कंट्रोल करने के लिए एक्शन एबिलिटी का होना ज़रूरी है ताकि माशरा जो है वो एक ऑर्गेनाइज्ड फॉर्म में काम करता हुआ हमें नज़र भी आए।